Hello everyone, welcome back to my channel. This is sheeba malik over here. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है FEVER. ओके, और FEVER को हम क्या बोलते हैं, PYREXIA भी बोलते हैं, ठीक है। FEVER क्या होता है, देखो पढ़ते हैं। It is defined as a rise in the body temperature, ठीक है। तो क्या होता है FEVER, जिसमें क्या हो जाता है, जो BODY TEMPERATURE है वो क्या होगा हमारा, राइज मीन्स इंक्रीज हो जाएगा। अबव कितने से इंक्रीज हो जाएगा, 99 डिग्री फ़ारेनहाइट या फिर 37.2 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अगर हमारा BODY TEMPERATURE इन दोनों डिग्रीज, इन दोनों स्केल से क्या जा रहा है, अबव जा रहा है, तो हम उसे क्या बोलेंगे, FEVER या फिर PYREXIA। ओके, नेक्स्ट आता है कॉजेज कि FEVER होने के क्या-क्या कॉजेज हो सकते हैं। पहला है इन्फेक्शन, अगर किसी को इन्फेक्शन है तो FEVER के चांसेस हैं। नेक्स्ट आता है हमारा ब्लड डिसीज। ब्लड डिजीज में फॉर एग्जांपल लाइक ल्यूकेमिया, अगर किसी को ल्यूकेमिया है तो भी क्या हो सकता है, FEVER हो सकता है। और ल्यूकेमिया हमारा क्या होता है, ब्लड कैंसर, ठीक है। और ये <clears throat> ये ल्यूकेमिया जो है बोन मैरो को भी इंक्लूड कर लेता है। नेक्स्ट है डिहाइड्रेशन, ओके, और नेक्स्ट है एलर्जिक रिएक्शन। तो ये कुछ इस FEVER के कॉजेज है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या लीड कर सकता है, FEVER हो सकता है। ओके, now next हमारे पास आते हैं TYPES OF FEVER की, FEVER के कितने टाइप्स होते हैं। ओके, तो फर्स्ट आता है हमारे पास ऑनसेट और INVASION। हम इसको ऑनसेट भी बोल सकते हैं और INVASION भी बोल सकते हैं। तो इस टाइप में देखो क्या होता है, when BODY TEMPERATURE is rising, क्या हो रहा है, BODY TEMPERATURE rise हो रहा है and it may be sudden और ग्रेजुअल प्रोसेस। इसमें क्या होगा कि जब BODY TEMPERATURE हमारा क्या होगा, राइज होगा, सडन मतलब एकदम अचानक से होगा, और ग्रेजुअल मीन्स धीरे धीरे, ठीक है, एकदम से हुआ लेकिन जो TEMPERATURE है वो धीरे धीरे बढ़ेगा, तो उसे हम क्या बोलते हैं, ऑनसेट और INVASION। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है FASTIGIUM एंड STADIUM। इसमें क्या होता है, when BODY TEMPERATURE has reached its maximum, means जब BODY TEMPERATURE जो है वो कहाँ आ गया, हमारा मैक्सिमम हो गया है, एंड रिमेन्स कांस्टेंट, और कहाँ रहेगा, कांस्टेंट मीन्स कंटिन्यू चल रहा है एट अ हाई लेवल। और हाई मीन्स क्या, मैक्सिमम हुआ, हाई लेवल मतलब पूरा मैक्सिमम अच्छे से हमारा TEMPERATURE बढ़ गया है, और फिर वो क्या हो गया हमारा कांस्टेंट, मीन्स वहीं पर आके क्या कांस्टेंट हो गया, लगातार चल रहा है। ओके, नेक्स्ट आता है हमारा डेक्लाइन। डेक्लाइन में क्या होता है, when the elevated TEMPERATURE means जो हमारा TEMPERATURE क्या था, राइज हुआ था, is returning to normal, means जो हमारा TEMPERATURE बढ़ा था अब वो क्या हो रहा है, नॉर्मल। डेक्लाइन का मतलब क्या होता है, ऐसे नीचे आना, ठीक है। तो इसमें क्या है कि मीन्स जो हमारा TEMPERATURE बढ़ा हुआ था अब वो क्या हो रहा है, नॉर्मल होता जा रहा है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, डेक्लाइन। नेक्स्ट हमारे पास आता है CRISIS। CRISIS में क्या होता है, sudden return to normal TEMPERATURE, means इसमें क्या होगा कि जो एलिवेटेड TEMPERATURE था वो हमारा क्या करेगा, सडन मीन्स एकदम से अचानक से नॉर्मल पे आएगा from a very high TEMPERATURE। लेकिन TEMPERATURE क्या था, बहुत हाई था, अब वो क्या होता जा रहा है, नॉर्मल होता जा रहा है। लेकिन कब, कितना टाइम लगेगा उसे, within a few hours और डेज, मीन्स फ्यू आवर्स भी लग सकते हैं और कुछ दिन भी लग सकते हैं, उसे हम बोलते हैं CRISIS, ठीक है।
देखो CRISIS में क्या था कि हमारा TEMPERATURE जो है वो बढ़ा हुआ है बहुत ज़्यादा, ठीक है, लेकिन अब वो क्या हो रहा है, हमारा रिटर्न हो रहा है कहाँ पर, नॉर्मल की तरफ, लेकिन वो टाइम लेगा, या तो वो कुछ फ्यू आवर्स में ही नॉर्मल हो जाएगा या फिर वो कुछ दिन के बाद, ठीक है। Now next type हमारे पास आता है TRUE CRISIS। Okay, TRUE CRISIS क्या होता है, TEMPERATURE फॉल सडन, ठीक है, इसमें क्या होगा, हमारा TEMPERATURE सडन फॉल होगा within few hours and touches normal, means few hours में, ठीक है, फ्यू आवर्स में क्या होगा, जो TEMPERATURE होगा वो फॉल हो जाएगा और क्या होगा वो नॉर्मल। लेकिन इसमें क्या है, इंप्रूवमेंट इन पेशेंट कंडीशन, की जो पेशेंट की कंडीशन है वो भी क्या रहेगी हमारी नॉर्मल, बिल्कुल सही। नेक्स्ट आता है FALSE CRISIS। FALSE CRISIS में सडन फॉल इन टेम्परेचर्स में भी क्या हो रहा है कि जो TEMPERATURE है वो फॉल हो रहा है, लेकिन इसमें जो पेशेंट की कंडीशन है वो इम्प्रूव नहीं होती, ठीक है। TEMPERATURE तो कम हो गया लेकिन जो पेशेंट की और कंडीशंस है वो इम्प्रूव नहीं होगी, तो हम इसे बोल सकते हैं कि क्या है, हमारा एक डेंजर साइन है, ठीक है। नेक्स्ट आता है LYSIS। LYSIS में क्या होता है, TEMPERATURE falls in a zigzag manner, ठीक है। इसमें TEMPERATURE कैसा होगा, जिगजैग मैनर। हमारा जिगजैग कैसा होता है, ऐसे, ठीक है, कि कभी राइज हो रहा है, कभी क्या हो रहा है हमारा, डाउन जा रहा है TEMPERATURE। तो इसमें जो TEMPERATURE फॉल होगा वो जिगजैग मैनर में होगा फॉर टू और थ्री डेज और अ वीक, दो तीन दिन के लिए भी ये हो सकता है और वीक के लिए भी हो सकता है, before reaching the normal. Means normal आने तक जब हमारा TEMPERATURE बढ़ा हुआ है उसको वो नॉर्मल भी होगा, लेकिन जब तक वो नॉर्मल होता है तब तक हमारा जो TEMPERATURE रहेगा वो जिगजैग मैनर में फॉल होता रहता है, ठीक है। Now next type हमारे पास आता है कांस्टेंट या फिर कॉन्टिन्यूस FEVER। इसमें क्या होता है, देखो TEMPERATURE varies not more than two degrees, means इसमें जो TEMPERATURE हमारा क्या होगा, वेरी करेगा, वो क्या है, टू डिग्री से ज़्यादा नहीं होगा between morning and evening. Means morning और इवनिंग में जो वेरी करेगा वो टू डिग्री से ज़्यादा नहीं होगा। And does not reach normal, ठीक है, और नॉर्मल कब तक नहीं आता, for a period of days और वीक, मतलब कि दो दिन भी लग सकते हैं, तीन दिन भी और एक हफ्ता भी लग सकता है इस टेम्परे-, इस BODY TEMPERATURE को नॉर्मल होने में, ठीक है। नेक्स्ट आता है रेमिटेंट FEVER। रेमिटेंट FEVER में क्या है, देखो TEMPERATURE varies more than two degree. इसमें क्या होगा कि जो TEMPERATURE वेरी करेगा वो टू डिग्री से ज़्यादा होगा between morning and evening, but does not reach normal. लेकिन ये क्या है, नॉर्मल नहीं होता। हमारा कांस्टेंट में क्या हो रहा था कि मीन्स टू, दो डिग्री से ज़्यादा नहीं हो रहा था, लेकिन वो क्या है, कुछ दिन और कुछ वीक में क्या हो रहा था, नॉर्मल, बट इसमें क्या है, नॉर्मल नहीं होता एकदम, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है इंटरमिटेंट। इंटरमिटेंट में देखो क्या होता है, TEMPERATURE राइजेस फ्रॉम नॉर्मल और सब नॉर्मल। हमारा जो TEMPERATURE है वो हमारा राइज हो रहा है, या तो बिल्कुल नॉर्मल था या फिर थोड़ा सा, अ, इंक्रीज हुआ हुआ था, तो उससे, अ, मतलब नॉर्मल से और सब नॉर्मल से क्या होगा, और ज़्यादा राइज होगा टू हाई FEVER, बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा, and back at regular intervals, और उसके बाद बैक हो जाएगा कहाँ पे, हमारे रेगुलर इंटरवल्स में। नेक्स्ट इसमें एक चीज़ और होती है कि TEMPERATURE higher in the evening. इसमें जो TEMPERATURE हाई रहता है वो हमारा कब रहता है, इवनिंग में रहता है, देन इन द मॉर्निंग। तो अगर हमारा TEMPERATURE जो है वो मो-, इवनिंग में ज़्यादा हो रहा है बट मॉर्निंग में नहीं है, और नॉर्मल और सब नॉर्मल से इंक्रीज हुआ है तो उसे हम क्या बोलते हैं? Intermittent fever. Okay, now next type हमारे पास आता है इनवर्स FEVER. इनवर्स FEVER में देखो क्या होता है, highest range of temperature is recorded in the morning and lowest in evening. इसमें क्या होता है, जो हम सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रेंज देखेंगे टेम्परेचर की वो मॉर्निंग में होगी, और जो टेम्परेचर कम रहता है वो हमारा कब रहता है? इवनिंग में, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Inverse fever. नेक्स्ट हमारे पास आता है राइगर। राइगर में देखो क्या होता है, सीवियर अटैक ऑफ शिवरिंग। इसमें क्या होगा, एकदम से बहुत ज़्यादा ठंड, कंपकपी छूट जाएगी, ठीक है, बहुत ज़्यादा क्या रहेगी, शिवरिंग रहेगी। In which body temperature rises rapidly, और जिसमें क्या होता है, जो BODY TEMPERATURE है वो भी बहुत रैपिडली बढ़ेगा, राइज होगा। ये मोस्टली राइगर की कंडीशन हम मलेरिया में देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा लो PYREXIA. कि लो PYREXIA हम किसे बोलेंगे, जब हमारा जो टेम्परेचर है, BODY TEMPERATURE जो है वो डज not rise above, कि कितने से ज़्यादा बढ़े, कितने से ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, 99 टू 100 डिग्री फ़ारेनहाइट, और सेल्सियस में हमारा 37.2 टू 37.8 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। जब इन रीडिंग्स के बीच में रहता है तो हम उसे क्या बोलते हैं? लो PYREXIA। नेक्स्ट हमारे पास आता है MODERATE PYREXIA। MODERATE PYREXIA जो है वो कौन सी हमारी रीडिंग्स के बीच में रहेगा, 100 एंड 103 डिग्री फ़ारेनहाइट एंड 37.8 टू 39 पॉइंट डिग्री सेल्सियस। तब इन वाली रेंज के बीच में रहता है टेम्परेचर तो हम उसे बोलते हैं MODERATE PYREXIA। Okay, now next हमारे पास आता है हाई PYREXIA। कि हाई PYREXIA हम किसको बोलते हैं, जब हमारा जो टेम्परेचर है, BODY TEMPERATURE जो है वो किसके बीच में रहेगा, 103 एंड 105 डिग्री फ़ारेनहाइट और 39.5 टू 40.6 डिग्री सेल्सियस। अगर इसके बीच में हमारी रीडिंग आ रही है तो हम उसे बोलते हैं हाई PYREXIA। अब आता है HPYER PYREXIA। कि HPYER PYREXIA हम किसको बोलेंगे, temperature goes above 105 degree Fahrenheit. जब हमारा टेम्परेचर 105 डिग्री फ़ारेनहाइट से अबव चला जाता है तो हम उसे बोलते हैं HPYER PYREXIA। ओके, नेक्स्ट आता है हमारे पास HPYER THERMIA। HPYER THERMIA हम किसको बोलेंगे, temperature raised to 105 degree Fahrenheit और अबव, ठीक है, तो उसे भी हम क्या बोलते हैं, HPYER THERMIA। नेक्स्ट आता है HPYER THERMIA। हाइपो का मतलब, HPYER THERMIA देखो क्या है, टेम्परेचर फॉल्स बिलो, कि हमारा जो टेम्परेचर है वो क्या हो रहा है, फॉल हो रहा है बिटवीन, uh, बिलो 35 point degree Fahrenheit and 35 degree Celsius. तो जब ये हमारा BODY TEMPERATURE है तो हम इसे बोलते हैं HPYER THERMIA। देखो दो वर्ड आते हैं हमारे पास, एक होता है हाइपर और दूसरा होता है हमारे पास हाइपो। तो जहाँ भी हमारा हाइपर आ रहा है, हाइपर का मतलब होगा इंक्रीज होना, हाइपो का मतलब होता है डिक्रीज होना। तो वही चीज़ इसमें हाइपर आ रहा है तो मीन्स हमारा BODY TEMPERATURE क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, और जब हाइपो आ रहा है तो BODY TEMPERATURE हमारा डिक्रीज हो रहा है। ओके, आई होप आज का टॉपिक आपको समझ में आया होगा, FEVER क्या होता है, FEVER के टाइप्स क्या होते हैं। ओके, और इसकी NURSING केयर हम क्या कर सकते हैं, अगर किसी पेशेंट को FEVER है उसकी NURSING केयर क्या कर सकते हैं, ये सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। I hope आपको आज का टॉपिक समझ में आया होगा। मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.